ये एक रॉड है, यहाँ 75 केजी लगा है और यहाँ एक अननोन मास है। तो एक्सपेरिमेंट में हम इस मास का वजन बढ़ा रहे हैं फ्रॉम ज़ीरो, और जो थ्रेड्स हैं they can bear a maximum tension of 1200 newton, ठीक है। Now rod remains horizontal in equilibrium, तो उसके लिए कौन सी कंडीशन सेटिस्फाइड होनी चाहिए? So what should be the minimum mass of load, what is the maximum mass of the load, और जब मिनिमम होगा और मैक्सिमम होगा मास ऑफ द लोड तो क्या tension in one of the ropes will be zero और नॉट। तो जो इन्होंने ज़ीरो से शुरू किया तो वहीं देखना शुरू करो, पहले ज़ीरो था इसका मास, तो अगर इसका मास ज़ीरो है तो ऑब्वियसली रॉड टिल्ट हो जाएगी अबाउट दिस पॉइंट, है ना, ये ऐसे टिल्ट हो जाएगी राइट, काउंटर क्लॉकवाइज। तो हमें तो हॉरिजॉन्टल चाहिए इक्विलिब्रियम पे, तो मिनिमम मास इतना डालना पड़ेगा कि जस्ट बैलेंस हो जाए, तराजू होता है ना उस टाइप से। तो इस पॉइंट के about rod should be balanced. तो तराजू की तरह ही अगर जस्ट ये बैलेंस हो रही है तो इस थ्रेड का क्या काम, इस थ्रेड में टेंशन रहेगा ही नहीं उस वक्त एट मिनिमम एमपी, है ना। तो ये हमारा पहला कंसेप्ट है। So when MP zero, beam will tilt about one, so we need a minimum MP to avoid that. At that minimum MP, rod will just balance about 1 and therefore T2 is equal to 0. ठीक है, अब ये जस्ट बैलेंस हो गई, लेकिन हम उसमें और मास बढ़ा रहे हैं, ठीक, और बढ़ा रहे हैं, और बढ़ा, और बढ़ा रहे हैं। तो अब जैसे जैसे बढ़ाओगे ना, टी वन हो जाएगा कम और टी टू करेगा इंक्रीज। अब ये समझने के लिए ना ये क्यों हो रहा है, आप ऐसी फील लो <laughs> कोशिश करो समझ में आता है क्या, मैं समझा भी देता हूँ। देखो यार, इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस करो, हमें हॉरिजॉन्टल चाहिए ना, तो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस है। अब जो क्लॉकवाइज टॉर्क है वो लग रहा है इसके का मास के कारण और टेंशन के कारण, और जो काउंटर क्लॉकवाइज टॉर्क लग रहा है वो लग रहा है इसके कारण, and that is a constant. तो काउंटर क्लॉकवाइज टॉर्क कांस्टेंट है तो क्लॉकवाइज टॉर्क भी कांस्टेंट होगा because it is in equilibrium. तो इस पॉइंट के अबाउट जब कांस्टेंट क्लॉकवाइज टॉर्क है तो इसका अगर हम मास बढ़ा रहे हैं तो इसके कारण टॉर्क बढ़ रहा है, तो इसके कारण टॉर्क कम होगा, तो इसका टेंशन रिड्यूस होगा। So that's our point. So as we increase MP, so as we do so T1 will decrease and T2 will increase. So at maximum MP, string 2 will break once T2 is 1200 Newton. तो इसको जैसे जैसे बढ़ाओगे ये कम होगा और ये बढ़ेगा। अब ये क्यों बढ़ेगा? क्योंकि भाई फोर्सेस भी तो बैलेंस्ड हैं, तो नीचे जो फोर्सेस हैं that is equal to T one plus T two. तो नीचे वाले फोर्सेस तो बढ़ रहे हैं क्योंकि आप इसका मास बढ़ा रहे हो, लेकिन इसका टेंशन रिड्यूस हो रहा है तो इसका बढ़ रहा है, तो इसका बढ़ते बढ़ते जब 1200 पहुंच जाएगा then it will break.
अब यहाँ पे एक छोटा सा आता है कि हो सकता है ब्रेक करने से पहले ही ये टिल्ट हो जाए, है ना भाई। इसको अगर आप काफ़ी बढ़ा दोगे तो ये टिल्ट हो जाएगी ना क्लॉकवाइज, तो हो सकता है इसमें टेंशन ज़ीरो हो जाए, वो भी हम नहीं चाहते। तो हम क्या करेंगे ना, हम यहाँ मानेंगे कि इस पर 1200 न्यूटन आया, ठीक है, वो पहले आया, टिल्ट बाद में हुई, 1200 पहले आया। तो जब 1200 आएगा तब हम देखेंगे टी वन की वैल्यू क्या है फोर्सेस बैलेंस करके। तो अगर टी वन पॉजिटिव आ जाता है या ग्रेटर देन ज़ीरो आ जाता है तब तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसका मतलब कि टिल्ट नहीं हुई है अभी तक। लेकिन अगर टी वन नेगेटिव आ जाता है इसका मतलब गड़बड़ है, तो पहले ही वो टिल्ट हो चुकी है। तो उस केस में यहाँ पे थोड़ा मैक्सिमम मास जो होगा वो थोड़ा कम करना पड़ेगा और ये 1200 न्यूटन कभी पहुँचेगा भी नहीं। ये लास्ट की जब चार पांच पंक्तियाँ मैंने बोली हैं, आप इसको रिवाइंड करके वापस सुन लेना, समझ नहीं आया हो तो। What I am saying is this condition हम एज्यूम कर रहे हैं कि ये 1200 न्यूटन पहले पहुंचेगा और टिल्ट बाद में होगा। कुछ तो एजम्पशन लेना पड़ेगा ना, या तो हम उल्टा ले लें, हम टिल्ट की इक्वेशन पहले निकाल लें, कोई एक चीज़ करनी पड़ेगी। So let's do this first, let's assume that this reaches 1200 newton first and then we will check कि भाई टी वन की क्या वैल्यू आती है। सो लेट्स डू। तो पहला केस तो खैर सिंपल वाला है, तो हमें इतना मिनिमम मास डालना है कि हॉरिजॉन्टल हो जाए। So since it is in equilibrium, so torque about 1 is 0, ठीक है, इस पॉइंट के बाद टॉर्क बैलेंस कर रहे हैं हम, and T two is also 0, ठीक है। सो दोनों मासेस के कारण ही है torque. So 75 G into point five is equal to M P minimum into G into this distance which is 3। तो यहाँ से एम पी मिनिमम आ जाता है 12.5 के जी पहला। अब सेकंड, सेकंड केस में हमने मान लिया है कि यहाँ पे 1200 न्यूटन हो गया है and again we will balance torque about 1, ठीक है। सो एम पी सेवन, अच्छा पहले काउंटर क्लॉकवाइज टॉर्क लिखते हैं। सो 75 जी इंटू पॉइंट फाइव प्लस इसमें 1200 मान लिया है, सो प्लस 1200 into two point two five is equal to M P max into G into three. इसको सॉल्व करोगे तो एम पी मैक्स की वैल्यू आती है हंड्रेड टू पॉइंट फाइव। सो अब टी वन चेक कर लेते हैं, टी वन की कितनी वैल्यू आएगी। तो नीचे कितना फोर्स लग रहा है, सेवेंटी फाइव, सॉरी हाँ seventy five plus hundred two point five into G, इतना न्यूटन। लिख लूँगा यार जगह, चलो लिख लेता हूँ मैं।
सो नीचे जो फोर्स है that is seventy five plus hundred two point five into G, तो वो हो गया वन सेवन सेवन फाइव न्यूटन, ठीक है। इस थ्रेड में ऊपर कितना है, बारह सौ, so minus twelve hundred which is five seventy five newton. So this is T one. T one आ गया पॉजिटिव, इसका मतलब सब कुछ ठीक है मामला, कोई, कोई दिक्कत नहीं है। सो सेकंड ऑप्शन तो करेक्ट है ही। So maximum mass of the load now is hundred two point five. Third option, when mass of the load P is minimum, तो ये वाला case, then tension in one of the rope vanishes, correct, T two zero हो जाता है। When mass of the load P is maximum, tension in one of the rope vanishes, ऐसा नहीं हुआ, सो हंड्रेड टू पॉइंट फाइव पे टी वन पॉजिटिव आ गया। तो ये अगर गड़बड़ तब होती ना, गड़बड़ के मतलब वही बेसिकली अगर हमारा नेगेटिव आ रहा होता टेंशन, यहाँ से अगर नेगेटिव आ रहा होता टेंशन, तो इसका मतलब ये कि टिल्ट पहले हो गया। तो फिर हम क्या करते उस केस में, जब टिल्ट हो रहा है तो इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस करते और उससे निकालते मैक्सिमम मास ऑफ पी क्या आएगा, और उस केस में टी वन ज़ीरो हो जाता, तो उस केस में डी ऑप्शन भी करेक्ट हो जाता अगर ये टी वन नेगेटिव आता तो, ठीक है।